Namaskar, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे। आइए आज एक बड़े ही दिव्य औषधीय गुणों से भरपूर पौधे के विषय में चर्चा करते हैं। इस पौधे के बारे में पहले बताएंगे और तब तक आप लोग सोचिएगा कि यह कौन सा पौधा हो सकता है जो इतने दिव्य गुणों से भरपूर है। यह हमारे घरों में लगाया जाता है और जिसे बहुत ही व्याधियों से छुटकारा दिलाने वाला और तमाम दिव्य औषधीय गुणों के लिए जाना जाता है। यह भरपूर ऑक्सीजन देने वाला पौधा है, धार्मिक महत्व है इसके, और यह पौधा ऐसा है जो कि हमारे जीवन से लेकर के जीवन पर्यंत चलते रहने वाला, साथ देने वाला पौधा है। यह वही पौधा है जो आप अब तक सोच लिए होंगे। यह पौधा है tulsi का। साहित्य में तो साहित्यकार तुलसीदास जी के विषय में कहा गया है कि कविता करके tulsi न लसे, कविता लसी पा tulsi की कला। मतलब कि कविता तुलसीदास जी कविता लिख करके प्रसिद्ध नहीं हुए, महान नहीं हुए, बल्कि कविता और साहित्य ने उनको उनकी लेखनी में बद्ध होकर के और वह साहित्य प्रसिद्ध हुआ। तो उसी प्रकार से यह जो tulsi का पौधा है, tulsi जो हमारे tulsi माता हैं, वह धार्मिक महत्व वाला पौधा, वो जिनके लिए, जिनके महानता के विषय में बहुत अच्छे से अच्छे शब्द भी फीके पड़ जाते हैं, क्योंकि इनके दिव्य गुण हैं ही कुछ इस प्रकार के। तो इसी प्रकार से अगर यह tulsi के पौधा जिसके बारे में चर्चा करने का हमारा हमें सौभाग्य प्राप्त हुआ है और हमें कहने सुनने का जो कुछ मौका मिला है, तो यह हमारा सौभाग्य है। वह tulsi का पौधा जिसका प्रयोग करके हम बहुत सारी व्याधियों से छुटकारा पाते हैं, तो यह बड़े सौभाग्य की बात है हमारे लिए। वही जो साहित्य की बात कर रहे थे तुलसीदास जी की, वैसे यह जो आयुर्वेद में tulsi का महत्व है, माँ tulsi बहुत तरह की बीमारियों को दूर करती हैं। हमारे घरों में यह उगने वाले पौधे के रूप में जिन्हें tulsi, वृंदा और बहुत सारे नामों से जाना जाता है, जिनके रोम रोम में औषधीय दिव्य औषधीय गुण भरे हुए हैं। अगर कहा जाए तो यह गलत नहीं होगा कि यह चाहे कोई भी बीमारियां हों तो उसमें भिन्न भिन्न तरह के अनुपान के साथ अगर tulsi का प्रयोग किया जाए तो सारी प्रकार की बीमारियां, परेशानियां ठीक होती हैं। यह विज्ञान ने माना है, यह कोई इस प्रकार से कहने वाली कहानी नहीं है, क्योंकि हमारे जो धर्म से जो बातें जोड़ी गई हैं, अगर कोई प्रसाद चढ़ता है तो उसमें tulsi के पौधे को डाला जाता है। यह tulsi का पौधा बहुत सारे बैक्टीरिया और वायरस को ख़त्म करके उस प्रसाद को भगवान को समर्पित करने लायक बना देता है और उसे और भी महान बना देता है। तो इतना महत्व वाला है यह tulsi का पौधा, जीवन पर्यंत जो साथ देने वाला पौधा है। पता ही होगा कि tulsi का प्रयोग जीवन के आखिरी समय में भी किया जाता है। तो यह इतना दिव्य औषधीय गुणों वाला पौधा है जिसके बारे में एक एक करके आइए चर्चा करते हैं। अब धीरे धीरे सर्दियों का मौसम शुरू होगा तो इसमें जो कफ के कारण समस्या होती है, खांसी के, श्वास की समस्या होती है और बच्चों में कई तरह की समस्याएं होती हैं, तो उसमें यह दिव्य tulsi का पौधा बहुत ही चमत्कारी फ़ायदा पहुंचाता है। इस tulsi के पौधे का क्वाथ बना करके, काढ़ा बना करके अगर आप इसका प्रयोग करते हैं तो कफ की समस्या को दूर करके, खांसी को दूर करके और यह जो छोटे बच्चे हैं उनकी भी खांसी को दूर करता है। एक दो बूंद की मात्रा में tulsi के रस को लेकर के उसमें शहद मिला करके छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं। यह इतना निरापद प्रयोग है कि सभी को यह दिया जा सकता है। वो tulsi का पौधा इस प्रकार से गुणकारी है। tulsi के जड़ से लेकर के tulsi के फूल, मंजरी और इसकी पत्तियां, इसके सारे पंचांग दिव्य औषधीय गुणों से भरपूर हैं। इसके बीज तो बड़े ही कमाल के हैं। यह शारीरिक कमजोरी को दूर करने वाला, बुद्धि को बढ़ाने वाला यह tulsi का प्रयोग होता है। अगर छोटे बच्चों को स्मृति बढ़ाने के लिए अगर tulsi के बीज का प्रयोग किया जाए, छोटे छोटे जिसके गोली बना करके अगर tulsi के बीज गुड़ में अगर छोटे बच्चों को दे तो यह स्मृति को बढ़ाने वाला, ताकत को बढ़ाने वाला, बुद्धि को बढ़ाने वाला प्रयोग है। यह सकारात्मक रूप से जिस भी प्रकार की ताकत की जाए, की बात की जाए तो वह यह देने वाला tulsi का पौधा है। आज भले ही हम इन औषधियों के बारे में भूल चुके हैं, लेकिन सच में यह औषधियाँ दिव्य हैं। आइए एक बार इनका प्रयोग करके तो देखें। बहुत तरह की औषधियाँ जो दुर्गुणों से युक्त हैं उनको हम भूल जाएं।